अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज हम एसएसटी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी बुक देख लिए, आपकी बुक का नाम है a unique book of social studies. ठीक है, क्लास थर्ड की आपकी एसएसटी की बुक है। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम आपको इसका सिलेबस बता देते हैं। तो उससे पहले चैप्टर स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी को कंटेंट ओपन कर लेना है। तो जल्दी से स्टूडेंट्स यहाँ पर कंटेंट ओपन कर लिए और यहाँ देख लिए, हमने तीन बार आपको सिलेबस बता रखा है पहले भी, ठीक है, जब हमने तीनों चैप्टर पढ़ाए थे। मगर आज हमारा लास्ट चैप्टर है, चैप्टर नंबर 16, ठीक है, आज ये कंप्लीट हो जाएगा, उसके साथ हमारा सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा एनुअल का। तो हम यहाँ पर लास्ट टाइम सिलेबस देख रहे हैं, चैप्टर नंबर 13, 14, 15, 16, कितने चैप्टर? 1, 2, 3, 4। ये चारों चैप्टर आपके एनुअल एग्जाम में यानी फाइनल एग्जाम में आएंगे, जिसमें चैप्टर 13 पार्ट 13 में कर रहा हमने, चैप्टर 14 हमने पार्ट 14 में किया, फिर ऐसे चैप्टर 15 हमने पार्ट 15 में किया। आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 16 पार्ट नंबर 16 में। ठीक है स्टूडेंट्स, इसका नाम क्या है चैप्टर का? Chennai the city of temple. ठीक है, पेज नंबर 87 पर है। तो सबसे पहले हम पेज नंबर 87 ओपन करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, जल्दी से पेज नंबर 87 स्टार्ट कर दिए, ओपन कर दिए मतलब। तो ये रहा हमारा पेज नंबर 87। पेज नंबर 87 हमने यहाँ पर ओपन कर लिया है। देखिए स्टूडेंट्स, ये हमारा पेज नंबर 87। इसके टॉप पर आइए जहाँ से हमारा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है Chennai the city of temple. ठीक है, चेन्नई के बारे में पढ़ेंगे हम इसमें, जिसका नाम क्या है, जिसे हम सिटी ऑफ टेम्पल्स के नाम से जानते हैं, जहाँ पर अलग अलग तरह के सिटी टेम्पल्स हैं, इस वजह से इसे हम चेन्नई को सिटी ऑफ टेम्पल्स कहते हैं। सबसे पहला काम यहाँ पर पार्ट लिखना और डेट लिखना। तो पार्ट आपको खुद लिखना है, कौन सा है यहाँ पर पार्ट 16 है, ये देख के आप लिख दिए। और डेट आपको किस दिन का लिखना है, यहाँ पर जिस दिन आपको ये वीडियो यूट्यूब पर दिखती है, मतलब जिस दिन आती है, अपलोड होती है, उस दिन की यहाँ पर आप तारीख लिख दिएगा। चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Chennai is the capital of Tamil Nadu. It is located on the south coast of India. ये क्या है, चेन्नई जो है वो तमिलनाडु की कैपिटल है। ये जो है साउथ कोस्ट जो है इंडिया का, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो इंडिया का जो साउथ कोस्ट है नीचे वाला इंडिया का, वहाँ पर साउथ ईस्ट कोस्ट में, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो हमारा जो साउथ ईस्ट कोस्ट है उस जगह पर चेन्नई है। ठीक है, it faces the Bay of Bengal, और ये बे ऑफ बंगाल जो है हमारा ओशियन जो है बे ऑफ बंगाल, वहाँ पर, ठीक है, जो महासागर बे ऑफ बंगाल है उसे फेस करता है, इसका मुंह उसकी तरफ है। Chennai was earlier known as Madras. Chennai को पहले मद्रास के नाम से जाना जाता था। क्या मद्रास नाम था चेन्नई का पहले, बाद में इसका नाम चेन्नई हो गया। It is the fourth, fourth largest city in India. India के अंदर ये नंबर में अगर मैं साइज़ के हिसाब से देखूं तो चौथे नंबर पे आता है। और सबसे छोटा कौन सा है? गोवा है। सबसे बड़ा कौन सा है इंडिया का स्टेट? सबसे बड़ा इंडिया जो स्टेट है उसके अंदर सिटी कौन सा है? वो है हमारा राजस्थान। उसके बाद, उसके बाद हमने बताया था आपको, ठीक है। चलिए अभी यहाँ देखते हैं, इस पर ध्यान देते हैं, हमें किसके बारे में पढ़ना है, चेन्नई के बारे में। तो चेन्नई के बारे में हमें ये पता होना चाहिए, चेन्नई जो है चौथे नंबर पे आता है साइज़ के हिसाब से, ठीक है।
इससे बड़े भी तीन हैं, ठीक है, उसके बाद ये चौथे नंबर पे आता है। Chennai is connected to other parts of the country and the world through roadways, railways and airways. अगर मैं चेन्नई की बात करूँ तो ये हमारे कंट्री के अलग अलग पार्ट से जुड़ा हुआ है और वर्ल्ड से, वर्ल्ड के अलग अलग हिस्सों से जुड़ा हुआ है। किसके ज़रिए? रोडवेज़ के ज़रिए, रेलवेज़ के ज़रिए और एयरवेज़ के ज़रिए, ठीक है। Chennai has a big airport called Annadurai International Airport. Chennai के अंदर भी एक बड़ा सा एयरपोर्ट है जिसका नाम अन्नादुरई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। फॉर्मली मीनम बंग, क्या मीनम बक्कम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और ये लोग फॉर्मली क्या कहते हैं इसे? मीनम बक्कम इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी इसे पुकारते हैं, बुलाते हैं। वैसे इसका नाम क्या है? अन्नादुरई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और इसे फॉर्मली मीनम बक्कम, क्या मीनम बक्कम इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहा जाता है। It has a big sea port also, इसके पास एक बड़ा सी पोर्ट भी है, ठीक है। Chennai is divided into two part, Chennai को दो हिस्सों में डिवाइड कर रखा है, दो हिस्सों में बांट रखा है। The old city known as the George Town lies in the north. एक तो है ओल्ड सिटी के नाम से, जिसे क्या कहते हैं? जॉर्ज टाउन कहते हैं। ये कहाँ पर है? वो नॉर्थ में है, मतलब जो चेन्नई है उसका जो नॉर्थ वाला हिस्सा है वो जॉर्ज टाउन कहलाता है, जिसे हम कहते हैं old city. The other part lies toward the south of George Town, और दूसरा जो पार्ट है वो जॉर्ज टाउन के साउथ में है, ये नीचे वाला हिस्सा। The main road known as Anna Salai runs through this part, और जो मेन रोड है यहाँ की चेन्नई की, जिसका नाम है अन्ना सलई, अन्ना सलई, उसकी जो मेन रोड है वो इसी पार्ट से गुजर रही है, ठीक है। फिर है नेक्स्ट यहाँ पर Chennai is the first city in India to have a municipal corporation. Chennai एक ऐसी पहली सिटी थी इंडिया की जिसमें जिसमें खुद की अपनी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बनाई गई थी। उसके बाद बाकी सिटी में आया, वरना सबसे पहले कहाँ पर आया? चेन्नई में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बनाई गई। Kanyakumari the southern most mainland of India is not very far away from Chennai. और जो इंडिया का सबसे मोस्ट एक्स लास्ट वाला साउथ मोस्ट मेनलैंड जो है कन्याकुमारी जो कहलाता है, वो चेन्नई से ज़्यादा दूर नहीं है। People visit this place to enjoy its sunset and sunrise. और यहाँ पर लोग बाग घूमने जाते हैं किस लिए? सनसेट और सनराइज़ देखने के लिए, ठीक है। सूरज डूबता हुआ यहाँ से आराम से दिखेगा, ठीक है, और सूरज निकलता हुआ यहाँ से आराम से दिखेगा, इसलिए यहाँ पर लोग बाग घूमने जाते हैं सनसेट और सनराइज़ देखने के लिए। फिर आया क्लाइमेट, मतलब यहाँ का टेम्परेचर क्या है, तापमान क्या है, कैसा टेम्परेचर है, क्लाइमेट क्या है, मौसम क्या है। तो यहाँ देखिए, Chennai has a tropical wet and dry dry climate. Chennai का ट्रॉपिकल क्लाइमेट है और कैसा क्लाइमेट है? वेट और ड्राई क्लाइमेट है चेन्नई का, ठीक है। The weather is hot and humid for most part of the year. और यहाँ का जो वेदर है वो कैसा होता है? हॉट और ह्यूमिड, ज़्यादातर जगह पर गर्मी होती है यहाँ पर। Chennai receives rainfall in winter, और यहाँ पर बारिश कब होती है? विंटर सीजन में। कब? विंटर सीजन में। ट्रांसपोर्ट, अब यहाँ का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में बात करेंगे तो देखिए, the first railway station is in South India was open at Royapuram in 1853। जो पहला रेलवे स्टेशन साउथ इंडिया में खोला गया था वो कहाँ पर खोला गया था? रोयापुरम, जो कि 1853 में खोला गया था।
Chennai Central is the main railway station of Chennai. और चेन्नई का जो मेन रेलवे स्टेशन है उसका नाम क्या है? चेन्नई सेंट्रल, ठीक है। The Chennai International Airport serves both domestic and international flights. और यहाँ पर एक चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम का एक एयरपोर्ट है, चेन्नई इंटरनेशनल का नाम का एक एयरपोर्ट है, जिसके ज़रिए लोग बाग डोमेस्टिक फ़्लाइट भी लेते हैं और इंटरनेशनल फ़्लाइट भी लेते हैं, मतलब इंडिया के अंदर भी घूमते हैं और इंडिया के बाहर भी घूमते हैं, ठीक है। The Anna International Terminal and Kamaraj Domestic Terminal are the other two main airports in the city. और चेन्नई के अंदर दो और मेन एयरपोर्ट्स हैं जिसका नाम है अन्ना इंटरनेशनल टर्मिनल, एक का नाम है कामराज डोमेस्टिक टर्मिनल। ये भी दो और मेन एयरपोर्ट्स हैं इस सिटी के, ठीक है। फिर पेज नंबर 87 से पेज नंबर 88 पर आइए, पेज नंबर 88 पर, और यहाँ देखिए चेन्नई सेंट्रल ये है और यहाँ पर हमारा चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसकी थोड़ी बहुत ये पिक्चर दी है आपको, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप पढ़ते हैं, Chennai has two major ports. Chennai के पास दो मेजर पोर्ट्स हैं, क्या क्या उसके नाम क्या है दो मेजर पोर्ट्स के? The Chennai port and the Ennore port. क्या? एक चेन्नई पोर्ट और इन्नौर पोर्ट के नाम से जाना जाता है इसे, ठीक है। It is an important centre for carrying out domestic and international trade. और यहाँ तक कि ये जो है इंपॉर्टेंट सेंटर माना जाता है डोमेस्टिक और इंटरनेशनल ट्रेड करने के लिए, कैरिंग करने के लिए। यहाँ पर ये चीज़ें जो दी होती हैं इसे भी पढ़ लिया करो ये बच्चों। इसमें क्या लिखा है, the famous chess player Vishwanath and Anand is from Chennai. जो सबसे फेमस चेस प्लेयर जो था इंडिया का, जिसका नाम था विश्वनाथन आनंद, वो कहाँ का था? चेन्नई का ही था। अब देखते हैं दूसरा कल्चर। यहाँ का कल्चर क्या है? The main language of the people of Chennai is Tamil. यहाँ के लोगों की जो मेन भाषा है, जो मेन बोली है, मेन लैंग्वेज है, वो कौन सी है? तमिल। यहाँ के लोग कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं? तमिल बोलते हैं। However English is also spoken widely. और यहाँ के लोग इंग्लिश भी बोलते हैं, ज़्यादातर लोग इंग्लिश भी बोलते हैं। The people in Chennai are fond of music and dance. और यहाँ के लोग जो है डांस और म्यूजिक में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, बहुत ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं। Bharatanatyam is the Bharatanatyam is the most popular dance in Chennai. और चेन्नई का जो मोस्ट पॉपुलर डांस है उसका नाम क्या है? भरतनाट्यम, ठीक है। It is also famous for Carnatic music and the stone carving at its many temples. और ये और किसके लिए फेमस है? अपने कार्नेटिक म्यूजिक्स के लिए और स्टोन कार्विंग जो होता है, दीवारों पर पत्थरों पर ड्राइंग करना, ठीक है, काफ़ी टेम्पलों टेम्पल के अंदर जो करी हुई है उसके ऊपर भी, इसकी वजह से भी ये बहुत ज़्यादा फेमस है। फिर next, Pongal is the main festival of Chennai. Chennai का मेन फेस्टिवल है उसका नाम क्या है? Pongal. It is celebrated for three days. और ये तीन दिनों के लिए मनाया जाता है, तीन दिनों तक मनाया जाता है। It is a harvest festival. और ये कब मनाया जाता है? हार्वेस्टिंग के टाइम, जब फसल कटती है तो फसल कटने के बाद, फसल कटने के बाद ये फेस्टिवल मनाया जाता है तीन दिन का। इसे हम क्या कहते हैं? पोंगल, ठीक है। यहाँ पर भरतनाट्यम डांस है, यहाँ पर पोंगल है।
चलिए अब इसके बारे में और पढ़ते हैं। Rice is the main food of Chennai. यहाँ का जो मेन खाना है वो क्या है? चेन्नई का rice. It is eaten with sambar, rasam and curd. और ये किसके साथ खाया जाता है? सांभर के साथ खाया जाता है या रसम के साथ खाया जाता है, इसे हम रसम पढ़ते हैं, ठीक है, रसम। और कर्ड यानी दही के साथ खाया जाता है। इडली, डोसा, वड़ा एंड उत्तम, क्या uttapam are also popular food items. यहाँ के और पॉपुलर फूड आइटम कौन कौन से हैं? इडली है, डोसा है, वड़ा पाव जो होता है वो है, ठीक है, और उत्तपम, ये यहाँ के पॉपुलर फूड आइटम्स हैं जो ज़्यादातर लोग खाते हैं, इन लोगों को पसंद है, मतलब इनके फेवरेट फूड्स में आता है ये। फिर पेज नंबर 89 पर यहाँ पर देखिए कि लिखा, यहाँ पर फोटोज़ दिए हैं, राइस, इडली, डोसा, उत्तपम और रसम, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए ये चीज़ और दी है एक, ये चीज़ें पढ़नी चाहिए आपको, ठीक है, नॉलेज के लिए देते हैं ये। C V Raman the famous physicist who was awarded the Nobel Prize for physics belong to the state of Tamil Nadu. जो सी वी रमन था, जो फेमस फिजिशियन था, फिजिक्स के जो फेमस इंसान थे, वो उन्हें जो है नोबेल प्राइज़ जो मिला था फिजिक्स में, वो ये तमिलनाडु से ही बिलोंग करते थे। कहाँ से? तमिलनाडु से। चलिए अब इसकी इंडस्ट्रीज़ के बारे में पढ़ेंगे। Chennai is a base to large number of Indian automobiles and auto components industries. अगर मैं चेन्नई की बात करूं तो ये लार्ज बेस पैदा करता है, बनाता है, जड़ बनाता है किसके? Number of India's automobiles and auto components industries. जैसे कि ऑटोमोबाइल्स यानी जो हमारी गाड़ियों वाली कंपनीज हैं या हमारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं, ऐसे कंपोनेंट्स, ऑटो कंपोनेंट्स इंडस्ट्रीज़ हैं, उसके लिए ये बेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल गुड्स हैं, कॉटन्स हैं, सिल्क है, क्लोथ है, मोटर कार है, रेल है, रेल कोचेज है, बाइसिकल है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बनती हैं। इन सब चीज़ों की यहाँ पर इंडस्ट्रीज़ मौजूद हैं। It also had an oil refinery, और यहाँ तक कि इनकी एक ऑयल रिफाइनरी भी है। The heavy vehicle factory at Avadi produces military vehicles. और जो यहाँ की हैवी व्हीकल फैक्ट्री है वो कहाँ पर है? अवादी जगह का नाम है। वो क्या प्रोड्यूस करती है, क्या बनाती है? मिलिट्री व्हीकल बनाती है, मिलिट्री वाले सामान, हथियार, औजार, ठीक है, जैसे तोप जो होती है, जैसे यहाँ पर लिखा है including India's main battle tank, जो इंडिया का मेन बैटल टैंक होता है जिसका नाम है Arjun, M B T Arjun, main battle tank Arjun, वो भी यहीं पर बनाया जाता है, ठीक है। फिर है प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट, मतलब यहाँ की जो मज़ेदार जगहें हैं जहाँ पर लोग बाग इंटरेस्टेड हैं, घूमने जाते हैं, अच्छी जगहें जो हैं, ठीक है। Like the other major cities of India, Chennai too has many places to visit. ये कह रहे हैं जैसे इंडिया की दूसरी शहर हैं, दूसरे सिटीज़ हैं इंडिया के, वैसे ही चेन्नई के अंदर भी काफ़ी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर घूमने जाया जा सकता है, जहाँ पर घूमने की जगह बताई जा सकती है, हम कह सकते हैं कि हाँ हम यहाँ पर घूम सकते हैं, ठीक है। अच्छी जगह यहाँ पर भी मौजूद हैं। पहला है यहाँ पर Fort Saint George, S T लिखा है इसका मतलब सेंट, फोर्ट सेंट जॉर्ज ये क्या है?
Fort Saint George was built by the British in 1640। ये जो फोर्ट सेंट जॉर्ज है, ये किला टाइप का जो है, ये जो है कब बनाया गया था? ये किला जो है फोर्ट, फोर्ट कहते हैं किला, तो ये जो किला है सेंट जॉर्ज, इसका नाम है सेंट जॉर्ज। सेंट जॉर्ज जो किला है ये ब्रिटिश गवर, जो ब्रिटिशर्स थे, जो अंग्रेज़ थे, उन्होंने बनाया था 1660 में, बहुत पहले। अब ये क्या चल रहा है 2000, हम बात कर रहे हैं 1640 की, हमारा क्या चल रहा है 2020, ये 1640 में बनाया था इन्होंने। The fort is surrounded by a tall wall, और ये जो फोर्ट है, जो किला है, इसके चारों तरफ ऊँची ऊँची लंबी लंबी दीवारें बनाई हैं, बनी हुई हैं। A part of the fort has been made into a museum, और इसका कुछ पार्ट, कुछ हिस्सा जो है म्यूजियम बना दिया गया है। The rest of the fort, I mean fort, यहाँ पर फोर्ट लिखा है, फोर्ट नहीं, यहाँ पर क्या आ गया, फोर्ट है, ये सही है, ये फोर्ट है, सही है, ठीक है। The rest of the fort now holds the office of the Tamil Nadu government, मतलब जो कुछ हिस्सा था वो थोड़ा सा हिस्सा जो है म्यूजियम बना दिया गया, और जो बाकी बचा हुआ हिस्सा है उसे जो है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने अपना ऑफिस के यूज़ पर ऑफिस बना लिया। उसका क्या बना लिया, ऑफिस बना लिया, ठीक है, ऑफिस के यूज़ पर उसे कन-, इस्तेमाल करने लगे। फिर पेज नंबर 89 से पेज नंबर 90 पर आइए, नेक्स्ट पेज पर, ये रहा हमारा page number 90। The Marine Beach, I mean Marina Beach, Marina Beach भी यहीं का है, ये भी बहुत मशहूर है। The Marina Beach is the second longest beach in the world. जो मरीना बीच है वो वर्ल्ड में सबसे लंबी के बाद दूसरे नंबर पे आती है। मतलब अगर मैं बात करूँ तो मरीना बीच जो है इसकी जो लंबाई है वो दूसरे नंबर पे पूरे वर्ल्ड में आती है, इतनी लंबी है ये, ठीक है। इट इज़ 12 किलोमीटर लॉन्ग, ये 12 किलोमीटर लंबी है। It is 12 kilometre long. The tourist just love to sit on the golden sand. और ये इसकी जो रेत है ऐसा लगता है सोने की रेत है, गोल्डन कलर की है। तो जो घूमने आते हैं लोग बाग वो इस पे बैठना, इस पे घूमना पसंद करते हैं, ठीक है। ये छोटा छोटा जो आपको दिख रहा है ये कार खड़ी है यहाँ पर, देखिए ये छोटी छोटी यहाँ पर कारें खड़ी हैं, ठीक है। On the golden sand a tall lighthouse toward the south end of the beach lights up the evening. और यहाँ पर एक जो इसका साउथ एंड है, इसका जो साउथ वाला हिस्सा है, वहाँ पर एक बड़ा सा लाइट हाउस है। लाइट हाउस जो समुद्र, समुद्र में रोशनी डालने के लिए एक बड़ा सा लाइट हाउस होता है, पोल होता है बड़ा सा, उसके अंदर लाइट हाउस होता है, लाइट लगी होती है जो समुद्र में जाने आने के लिए जो शिपें होती हैं, जो जहाज़ होते हैं, उन्हें रास्ता दिखाता है, ठीक है। तो जो एक लंबा सा टॉल हाउस है वो रात में इवनिंग को बिल्कुल ऐसा कर देता है, चमका देता है, लाइट दे देता है, मतलब रोशनी कर देता है। फिर यहाँ पर देखिए एस टी थॉमस चर्च यानी Saint Thomas Church, the at the southern end of Marina Beach is S T Thomas Church. अगर मैं इसके साउथ वाले हिस्से में जाऊं, बिल्कुल एंड वाले हिस्से में, तो वहाँ पर सेंट थॉमस चर्च है, एक चर्च है बना हुआ है। It has a statue of Virgin Mary, यहाँ पर वर्जिन मैरी की स्टेचू भी है। People say it was brought from Portugal many many years ago. और लोग बाग ये कहते हैं जो वर्जिन मैरी की जो वहाँ पर स्टेचू है, जो मूर्ति है, वो काफ़ी और काफ़ी मैनी मैनी मतलब काफ़ी काफ़ी साल पहले वो पोर्टुगल से लाई गई थी, लोग बाग ये कहते हैं।
ठीक है, फिर आया कपलिस्वरर टेंपल। क्या? कपलर, कपलिस्वरर टेंपल, कपलिस्वरर टेंपल, ठीक है, Kapaleeswarar temple. This temple is much older than the city of Chennai. ये कहा जाता है जितना पुराना चेन्नई नहीं है उससे पहले से तो यहाँ पर ये कपिलेश्वरर टेम्पलर है, टेंपल है, ठीक है। कपिलेश्वरर टेंपल जो है ये चेन्नई शहर के बनने से पहले यहाँ पर मौजूद था, ठीक है, उससे पहले से है यहाँ पर। It was built by a king a long time ago, और ये एक राजा ने बनाया था बहुत समय पहले। It has a grand tower, इसके ऊंचे ऊंचा एक टावर है, which is known as the Gopuram, जिसे गोपुराम कहा जाता है। इसका जो ऊंचा वाला टावर है इसे गोपुराम कहा जाता है। There are beautiful stone carving on the tower as well as inside the tower, और इसके अंदर खूबसूरत जड़े हुए पत्थर हैं, खूबसूरत डिज़ाइन वाले पत्थर हैं जो कि टावर के ऊपर है और टावर के नीचे भी है, टेम्पल के अंदर और टेम्पल के बाहर भी बने हुए हैं, ठीक है, मतलब ऐसे पत्थर खूबसूरत जड़े हुए हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमारी रीडिंग कंप्लीट हो गई, ठीक है, पेज नंबर 90 पर हमारी रीडिंग कंप्लीट। अब आ जाइए नेक्स्ट पेज नंबर 91 पर, पेज नंबर 91 पर, और यहाँ देखिए हमारा है टिक द करेक्ट ऑप्शंस। पहले हम यही करेंगे जो कि हमें बुक में करना है। पहला क्या है, Chennai is located on the dash coast of India. Chennai जो है वो कहाँ पर है, इंडिया के कौन से कोस्ट पर है? वेस्ट पर है, ईस्ट पर है, नॉर्थ पर है? तो मैंने बताया था साउथ ईस्ट पर। कहाँ पर? साउथ ईस्ट पर। तो देखिए यहाँ पर अभी बताया था हमने चेन्नई कहाँ पर है। Chennai is located on the, it is located on the south east coast of India. South east, तो यही तो बता रहे हैं हम, क्या बता रहे हैं? साउथ ईस्ट। तो इस पर आप टिक कर दिए बी पर। सेकंड है, फर्स्ट का क्या हो गया बी। सेकंड देखिए, the main language of the people of Chennai is, ये कह रहे हैं जो मेन लैंग्वेज है चेन्नई की, जो वहाँ के लोग हैं वो चेन्नई के लोग हैं, वो मेन लैंग्वेज कौन सी बोलते हैं, वो कौन सी बोलते हैं? तमिल। कौन सी? तमिल बोलते हैं। देखिए ये भी मैंने दिखाया था आपको कल्चर में, यहाँ पर कल्चर में बताया था चेन्नई इस, यहाँ पर बताया the main language of the people of Chennai is Tamil. कौन सी बता रहे हैं? तमिल, और यही हमने टिक लगाया है, ठीक है। तो इसका क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी हो गया सेकंड का। थर्ड है dash is the main food of Chennai. Chennai का मेन फूड क्या है? चेन्नई का मेन फूड क्या है? राइस, चावल वहाँ का मेन फूड है, ठीक है। फिर dash is the main festival of Chennai. Chennai का मेन फेस्टिवल कौन सा है? होली, दिवाली या पोंगल? तो पोंगल है मेन फेस्टिवल यहाँ का, ठीक है। तो पहले का क्या हो गया, पहले का हो गया बी साउथ ईस्ट, दूसरे का हो गया सी तमिल, तीसरे का हो गया हमारा बी राइस, चौथे का हो गया हमारा सी पोंगल। इसके बाद लगा दिए आप, आ जाइए यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स पर यूजिंग हेल्प बॉक्स। ये हेल्प बॉक्स दिया है, इसे देखकर इसे हमें फिल करना है। चलिए, चेन्नई फेसेस द, चेन्नई किसे फेस करता है, उसका चेहरा किसकी तरफ है? बे ऑफ बंगाल। तो यहाँ पर लिखेंगे आप बे ऑफ बंगाल, यहाँ पर आप फिल कर दिए बे ऑफ बंगाल, ठीक है। ये हमारा हो गया पहला। दूसरा क्या है, Chennai receives rainfall in, Chennai जो है वहां पर बारिश होती है कब? विंटर में। कब? विंटर में। तो यहाँ लिखेंगे हम विंटर, ठीक है, विंटर्स। ये हो गया हमारा दूसरा।
तीसरा देखिए क्या है, Pongal is celebrated for dash days. कितने दिन के लिए मनाया जाता है पोंगल? तीन दिनों के लिए। तो यहाँ लिख लिए थ्री डेज। ये हो गया हमारा तीसरा और ये हो जाएगा हमारा चौथा। तो यहाँ पर नंबर मत लिखिएगा आप, मैंने इसलिए लिखाया है, बस ऐसे लिखा दिया कि आपको समझने के लिए, वरना आपको इसमें ही भरना है। पहले में लिखेंगे बे ऑफ बंगाल, दूसरे में विंटर, तीसरे में थ्री, चौथा क्या है, dash is the second longest beach in the world. पूरे वर्ल्ड में सबसे लंबाई की बात करें अगर तो दूसरे नंबर पे कौन सा बीच आता है? मरीना बीच, जो कि कहाँ पर है? चेन्नई के अंदर। चेन्नई कहाँ पर है? इंडिया के अंदर, यानी हमारे इंडिया के अंदर है। ठीक है, कितना किलोमीटर मैंने बताया था? बारह किलोमीटर इसकी लंबाई है सिर्फ। ठीक है, Marina beach, Marina beach, M A R I N A B E A C H, Marina फिर बीच अलग, B E A C H. ठीक है, फिर आ जाइए next, write T for true and F for false statement. चलिए इसके ट्रू फॉल्स करते हैं। Kanyakumari is the southern most mainland of India. ये कह रहे हैं जो कन्याकुमारी है वो सदर्न मोस्ट मेनलैंड माना जाता है इंडिया का। तो ये क्या है? बिल्कुल ट्रू बात है। इंडिया का बिल्कुल साउथ वाला हिस्सा, जो लास्ट वाला हिस्सा है यहाँ पर इंडिया का, वो है हमारा कन्याकुमारी, बिल्कुल साउथ में आता है नीचे। यहाँ पर फिर हमारा ऐसे बना हुआ है इंडिया इस तरह से, ठीक है, यहाँ पर इस तरह के, इस तरह से मैप तो हम नहीं बना रहे हैं, बस बता रहे हैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे नीचे वाला हिस्सा, साउथ वाला हिस्सा कन्याकुमारी है। फिर भी क्या है, Chennai has a tropical wet and dry climate. तो मैंने बताया था चेन्नई का क्लाइमेट, तो यहाँ पर देखिए चेन्नई का क्लाइमेट कैसा बताया था मैंने, इसका ट्रॉपिकल क्या है, वेट एंड ड्राई क्लाइमेट है। तो ये हमारा क्या हो गया, ट्रू हो गया, ठीक है, ट्रू हो गया, tropical dry and wet, I mean tropical wet and dry climate, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ट्रू हो गया, Chennai has tropical wet and dry climate, तो यहाँ पर लगा दिए D. Third, Kathakali is the most popular dance in Chennai. ये कह रहे हैं जो वहाँ का पॉपुलर डांस है वो क्या है, कथकली। तो यहाँ पर मैंने अभी बताया था वहाँ का पॉपुलर डांस भरतनाट्यम है, कथकली नहीं है। कौन सा है, भरतनाट्यम यहाँ का पॉपुलर डांस है। क्या, भरतनाट्यम। ये क्या कह रहे हैं, यहाँ का ये कथकली कह रहे हैं, तो कथकली नहीं है, तो ये क्या हो गया, फॉल्स हो गया। भरतनाट्यम है पॉपुलर डांस, ठीक है। Kaleshwara temple is much older than the city of Chennai. ये कह रहे हैं जो कलेश्वरा टेम्पल है वो चेन्नई शहर से भी ज़्यादा पुराना है, तो ये बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। थर्ड वाला फॉल्स है, बाकी तीनों फर्स्ट सेकंड और फोर्थ हमारा ट्रू है। तो तीनों में आप ट्रू कर दिए, बस थर्ड वाले में आप एफ लिख दिए, फॉल्स लिख दिए। अब आ जाइए नेक्स्ट एक्सरसाइज, जो कि हमें किस में करनी होती है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन किस में करने होते हैं, कॉपी में। तो हम यहाँ पर लिख देंगे इन कॉपी, ठीक है स्टूडेंट्स, ये आपको कॉपी में करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसका करते हैं, describe the location of Chennai. जैसा कि हमें पता है ये हम कॉपी में करते हैं, तो इसे हम कॉपी में हमने कर रखा है, आपको इसके क्वेश्चन आंसर दिखा देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम देख लिए क्वेश्चन आंसर बच्चों, हमने यहाँ पर कर रखे हैं। पहला देखिए हमें करना क्या है, पहले लिखना है पार्ट 16 और यहाँ पर आपको डेट लिख देनी है जिस दिन पार्ट 16 अपलोड होगा, यानी बुक वाली और कॉपी वाली डेट सेम होगी। उसके बाद चैप्टर नंबर 16 लिखेंगे, चैप्टर नंबर 16, उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे इसका नाम Chennai the city of temple. इसका नाम क्या है, Chennai the city of temple. ये तीनों लिखने के बाद तीनों के नीचे लाइन कर दीजिएगा ऐसे ही।
उसके बाद हमें हेडिंग लिखनी है। हेडिंग क्या है? आंसर दी फॉलोइंग क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पर लिखिए आंसर दी फॉलोइंग क्वेश्चन, हमने लिख लिया। एक लाइन छोड़ के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट उतारेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पहले बुक में देखेंगे क्या है। Describe the location of Chennai, Chennai की लोकेशन बतानी है, तो क्वेश्चन उतारिए, describe the location of Chennai, एक लाइन छोड़ के आंसर लिखेंगे। Answer first, Chennai is located on the south east coast of India, it faces the Bay of Bengal. ये क्या हो गया हमारा आंसर नंबर फर्स्ट हो गया, आंसर नंबर फर्स्ट हो गया, ठीक है। Chennai is located on the south east coast of India, it faces the Bay of Bengal. यहाँ पर आंसर नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो गया। फिर next question, question number two. Question number two क्या है बुक में देखिए पहले, write a short note on the transport system of Chennai. Chennai का जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है उसके ऊपर हमें एक शॉर्ट नोट लिखना है, ठीक है, शॉर्ट नोट लिखना है। तो चलिए इसका आंसर देखिए, क्वेश्चन नंबर टू पहले उतारिए, write a short note on the transport system of Chennai. Question उतारने के बाद एक लाइन छोड़िएगा, आंसर लिखिएगा। Answer two, the first railway station in south east south India was open at Royapuram, क्या Royapuram in 1853। Chennai Central is the main railway station of Chennai, full stop. The Chennai International Airport serves both domestic and international flights. उसके बाद मैंने फुल स्टॉप कर दिया है और एक्सेट्रा कर दिया है, क्योंकि ज़्यादा हम लिखेंगे तो बड़ा हो जाएगा। वैसे अभी इसका आंसर खत्म नहीं हुआ है और बड़ा है इसका आंसर, जगह बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं, बस यहीं तक लिखेंगे, ठीक है। फिर next question, question number third देखते हैं। उससे पहले बुक में देखिए, name five important industries in Chennai. Chennai की पांच इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज़ के नाम बताने हैं हमें। तो यहाँ पर क्वेश्चन उतारा हमने, name five important industries in Chennai. उसके बाद यहाँ पर फुल स्टॉप, यहाँ लिखेंगे five important industries in Chennai are, answer है ये हमारा answer three, five important industries in Chennai are. उसके बाद एक लाइन छोड़ के electrical goods comma cotton comma silk comma motor car and heavy vehicles, हो गए पांच। यहाँ पर आंसर नंबर थ्री कंप्लीट। फिर क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है हमारा, पहले बुक में देखिए, what is the culture of the people of Chennai. Chennai के जो लोग हैं उनके पीपल का, उन लोगों का कल्चर बताना है हमें। क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। तो पहले उतार लिए question, what is the culture of people of Chennai, question mark, I mean question mark लगाने के बाद एक लाइन छोड़ेंगे, फिर यहाँ पर answer number four, the main language, sorry sorry sorry, culture of the Chennai, ठीक है। यहाँ पर देखिए, the main language of the people of Chennai is Tamil, ये हम कल्चर बता रहे हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर full stop, however English is also spoken widely, the people in Chennai are fond of music and dance. फिर से देखिए answer, the main language of the people of Chennai is Tamil, full stop, however English is also spoken widely, full stop, the people in Chennai are fond of music and dance, full stop. Bharatanatyam is the most popular dance in Chennai, Pongal is the main festival and celebrated for three days, comma etcetera. यहाँ पर आंसर नंबर फोर कंप्लीट हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स, आंसर नंबर फोर हमारा पूरा कंप्लीट हो गया।
फिर यहाँ पर पूछा था question number five, explain the places of interest of Chennai. Chennai की जो प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट हैं उसका नाम बताना है। तो हमने यहाँ पर आंसर वो हमने मिस कर दिया है बच्चों। तो यहाँ पर आंसर नंबर फाइव जो है हम इस पेज पे लिख देते हैं, इस पेज पर लिख देते हैं आंसर नंबर फाइव, ठीक है। वो आपको यहीं पर इसके बाद ही कर लेना है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर क्या है, पहले आप लिख लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, explain the places of interest in Chennai. क्या एक्सप्लेन, जल्दी जल्दी लिख देते हैं, ठीक है। एक्सप्लेन द प्लेसेस, प्लेसेस मतलब जगह, explain the places of interest, I N T E R E S T, interest, places of interest in Chennai. हमें चेन्नई में जो मज़ेदार घूमने फिरने की जगह है उसके नाम बताने हैं। तो बच्चों मैंने ये आंसर मिस कर दिया है, मैंने यहाँ पर लिखा नहीं था और मैंने यहाँ पर लिख दिया एनुअल कोर्स कंप्लीटेड। तो यहाँ पर एनुअल कोर्स कंप्लीटेड आप मत लिखिएगा, ये वाला आंसर जो मैं फिफ्थ वाला आंसर लिखा रहा हूँ आंसर नंबर फोर के बाद ही यहीं पर लिखिएगा। पहले क्वेश्चन उतारिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर लिख के, I mean question number five लिख के यहाँ पर पूरा, फिर यहाँ पर आंसर नंबर फाइव लिखिएगा ऐसे करके, फिर जहाँ तक आंसर नंबर फाइव आएगा उसके बाद लिखिएगा एनुअल कोर्स कंप्लीटेड, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ explain the places of interest in Chennai. पहले मैंने क्वेश्चन उतार लिया, देखिए ये रहा हमारा question, explain the places of interest in Chennai, ये रहा हमारा क्वेश्चन। इसका आंसर देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको बुक में ही, कौन कौन सी इंटरेस्टेड प्लेसेस थी, कौन कौन सी इंटरेस्टेड प्लेसेस थी। जैसे यहाँ पर हमारा है प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट, यहाँ पर है प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट, इसमें था हमारा फोर्ट सेंट जॉर्ज। तो यहाँ पर मैं आंसर लिखता हूँ, पहले यहाँ पर आंसर लिखता हूँ, आपको इस पेज पे नहीं लिखना है, मैं बार बार बता रहा हूँ, ठीक है, आपको इस पेज पे नहीं लिखना है। यहाँ पर लिखूंगा मैं the places of interest, the places of interest in Chennai, in Chennai, C H E double N A I, Chennai, R, R के बाद the places of interest in Chennai are, पहली कौन सी यहाँ पर, एक है हमारा fort, fort Saint George, G E O R G E, Fort Saint George. दूसरा कौन सा है बच्चों, दूसरा कौन सा है फोर्ट सेंट जॉर्ज का, इसके बाद दूसरा कौन सा है, एक तो मरीना बीच है, और कौन सा है मरीना बीच के अलावा और क्या है, सेंट थॉमस चर्च है, तो हम मरीना बीच भी लिखेंगे, तो इसके अंदर हम लिख लेते हैं। दूसरा कौन सा है, दूसरा है हमारा Marina beach, M A R I N A, Marina beach, B E A C H, beach. तीसरा कौन सा है हमारा, तीसरा है हमारा Saint Thomas, T H O M A S, Thomas church, क्या, Saint Thomas church, C H U R C H. उसके बाद चौथा कौन सा है हमारा, चौथा कौन सा है हमारा, कपालेश्वरर टेम्पल, क्या, कपालेश्वरर टेम्पल। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कपलिश, एल I S, Kapilish, Kapaleeswarar temple, ठीक है।
ये हमारा आंसर कंप्लीट हो गया, आंसर नंबर फोर यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखिए बच्चों, गलती हमसे हुई है यहाँ पर ये कि हमने यहाँ पर एनुअल कोर्स कंप्लीटेड लिख दिया था, हमने आंसर नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं लिखा था। तो आपको एनुअल कोर्स कंप्लीटेड कब लिखना है, जब जो मैंने क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर फाइव लिखना है, explain the places of interest in Chennai. उसके बाद आंसर लिखेंगे एक लाइन छोड़ के, क्या लिखेंगे answer, the places of Chennai are, are करके फिर नेक्स्ट पेज पे लिखेंगे the places of Chennai are, are करके यहाँ लिखेंगे कौन कौन सी प्लेसेस हैं। म-, जैसे पहले हमने लिखाया, यहाँ पर लिखाया है फोर्ट सेंट जॉर्ज, यहाँ पर लिखेंगे Fort Saint George, Marina Beach, उसके बाद सेंट थॉमस चर्च, उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे हम क्या, लास्ट लिखेंगे हमारा कपिलेश्वरर टेम्पल, ठीक है, कपिलेश्वरर टेम्पल, ये यहाँ पर चारों नाम लिख देंगे। उसके बाद लास्ट में लिखेंगे एनुअल कोर्स कंप्लीटेड, ठीक है। मगर मैंने यहाँ पर रब नहीं किया है, ठीक है, टाइम जाता, इसलिए मैंने यहाँ की जगह आंसर यहाँ पर आपको लिख के दिखा दिया है, आपको लिख के दिखाया है, आपको इस पेज पे नहीं करना है, लास्ट टाइम कह रहा हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर फोर जहाँ पर खत्म हो इसका आंसर, उसी के बाद से यहाँ पर जैसे हर बार करते हैं वैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव लिख के आंसर नंबर फाइव यहाँ पर करिएगा, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव लिख के आंसर नंबर फाइव यहाँ करिएगा, जो कि हमने यहाँ कर दिया है क्योंकि हमारा छूट गया था। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट और यहाँ इसके साथ साथ हमारा एनुअल का सिलेबस भी कंप्लीट। तो हमने कॉपी में तो लिख ही रखा है, आप भी यहाँ पर बुक में भी लिख लीजिए और कॉपी में भी लिख लीजिएगा एक्सरसाइज कंप्लीट करने के बाद, एनुअल कोर्स कंप्लीटेड, ठीक है स्टूडेंट्स। अब जल्दी से इसके कंटेंट पे आइए लास्ट, और इसके आगे देख लीजिए एक बार, ये आपके एक पेज है यहाँ पर डिस्कस इन क्लास, ये सब आपको कुछ करना नहीं है तो हमने यहाँ पर कट कर दिया है, ठीक है, ये आपको कुछ करना नहीं है। और बाकी आपका ये टेस्ट पेपर पेपर है, ये भी आपको नहीं करना है। अब इसके कंटेंट पे आइए जल्दी से, और कंटेंट देखिए स्टूडेंट्स, आज हमने कौन सा चैप्टर कर लिया, हमने करा आज चैप्टर नंबर 16, पार्ट नंबर 16 में कंप्लीट। कितने चैप्टर हमारे हो गए, चैप्टर नंबर 13 हो गया हमारा, 14 हो गया, 15 हो गया, 16 हो गया, यानी हमारे टोटल चैप्टर कंप्लीट हो गए। अब इसमें हमारा कुछ भी नहीं बचा है, क्या हमारा कुछ भी नहीं बचा है। एनुअल का सिलेबस क्या है, चैप्टर 13, 14, 15, 16, ये चार चैप्टर आपके एनुअल एग्जाम में आएंगे, जिसमें हमने चैप्टर 13, 14, 15, 16 सारे कंप्लीट कर लिए हैं। 13 किया हमने पार्ट 13 में, 14 किया हमने पार्ट 14 में, 15 किया हमने ये पार्ट 15 में, और 16 किया आज हमने पार्ट 16 में। तो हमारे यहाँ पर चारों चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर आपका एनुअल का सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट टाइम स्टूडेंट्स अब आपको क्लास फोर्थ की एसएसटी पढ़ाएंगे। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।